अभी उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री जन्माश्मी का मौका है वो कुछ संबोधन कर रहे हैं पहले उनकी बात सुनते हैं मानवता का धर्म जो सनातन धर्म है उस पर उंगली उठाने का मत्तर मानवता को संकट में डालने का कुछित प्रियाद याद करिए दुनिया की कौन से ऐसा मत्त मजब और संप्रदाय है जिसको उसके संकट के समय पलक पाउड़े विछा करके उसके स्वागत के लिए सनातन धर्मावलंबियों ने उनकी सुरक्सार उनके संग्रक्षन का कारियन किया हो हमने कभी नहीं कहा कि हम विसिष्ट हैं कोई सनातन धर्मावलंबियों कभी यह नहीं कहता है कि हम विसिष्ट हैं या हम ही सब कुछ हैं कभी नहीं कहा हमने तो कहा एकम सद विप्रा बहुदा वदंती सद के एक है और विजवान लोग उसको अलग-अलग महापुरुश लोग उसको अलग-अलग भाओं से देखते हैं अलग-अलग रास्ते से स्कनकर्ण करते हैं इस सब के बावजूद भी अगर जिसकी समझ में नहीं आता है अपनी मुरखता वस वह अगर सूर्य की तरफ ठोकने का प्रियास कर रहा है तो सूर्य तो इसका ठोक नहीं पहुँचेगा उसके सिर पे स्वयम गिरेगा और उसके उसको और उसकी आने वाली पेड़े को स्वयम लचित होना पड़ेगा हमें भारत की प्रमपरा पर गारव के अन्भूति करनी चाहिए दुनिया को मानुई कल्यान के मार्ग पर चलने वाली पेणा देने वाले सनातन धर्म की प्रम्परा पर गौरब के नभूती करनी चाहिए यह भारत की राष्टियता का प्रतीक है भारत को एक नई पेणा देने का माध्यम है दुनिया के अंदर मानावता के कल्यान का मार्ग प्रसुस्त करने वाला मध्यम बनता है और यही कारण है कि आजादी के अम्रित महत्षा के उपरांत अम्रित काल के प्रतम वर्षन है जब भारत दुनिया का G20 के देशों का प्रतनित्व प्रणान मंत्री मोधी जी के नित्रित्व में कर रहा है तो भारत ने G20 का थीम भी दिया वसुधेव कुटुम्ब कमका याद करिए दुनिया जिस सद्ध के तात्विक बोध को समझने में हो सकता है कि कहीं कोई कमी रह गई हो लेकिन भारत हजारों वर्षों से इस बात को मानता रहा है उस बात को अंगिकार करता रहा है और जब भारत को अपने इन उपलग्द्यों पर गवर्षों के अन्वूति होनी चाहिए हर भारत वासी जब इन मुद्दों को लेकर कि एक जिट होकर कि भारत की 140 करोड की आवादी जब भारत के सिस्री नित्रित्व में आगे बढ़कर कि एक साथ कारे करेगा तो भारत को दुनिया की सबसे बड़ी पाकत की रूप में वरने से कोई लोग नहीं सकता है लेकिन जो लोग भारत की प्रगति और भारत की संब्रदी जिनको अच्छा नहीं लगता वे लोग कुछ ना कुछ ब्योधान पैदा करने का प्रियास करेंगे हम लोगों को इनकी प्रवार के वगर अपने पत्पर अग्रसर होना होगा क्योंकि एक काल में नहीं हुआ हर काल में सत्य को जुटलाने का प्रियास हुआ है क्या रावर्ण ने जुटलाने का प्रियास नहीं किया था क्या उससे पहले हिंडकस्प ने इस्वर की और सनातन धर्म की आउमानना करने का प्रियास नहीं किया था क्या कंस ने इस्वरिय सत्ता को चनौती नहीं दी थी और इस्वरिय सत्ता को चनौती देने वाले आज क्या कर रहे हैं उनकी स्थिति क्या है सब कुछ मिढ गया कुछ नहीं बचा है लेकिन इस वर जैसे सत्य है सास्वत है ऐसे सनातन धर में भी सत्य है सास्वत है हमें सत्य और सास्वत्ता को सदे उंगे कारे करके सकारात्मत भाव के आगे बढ़ना चाहिए और ये पुलेश के लिए तो खासपर पर बगवान कृष्ण की ये दोनों पिंड़नाएं के कर्मने वादिकार रस्ते मा फलेशु का धाचना यानि कर्म करते रो बलके चिंता मत करो निसकाम कर्म की जिस पिंड़ना को उन्होंने दिया था वह भी पिंड़नादाई है ही हर न उनके प्रित्रान के लिए उनकी रक्सा के लिए उनके संग्रक्षन के लिए जहां कारे करेंगे वहीं दुष्ट प्रबिर्टी के खिलाब उतनी ही कठोरता के साथ कारे करेंगे और उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में पुलिस ने भागवान स्री कृष्ण के इन सभी उत उत्तरप्रदेश के प्रिसेप्शन को बदलने में बहुत बड़ी भूमिका का निर्वहन किया है आज इसी का पेड़ाम है एक वर्स में 31 करोण प्रेटक उत्तरप्रदेश में आते हैं देश के सबसे बड़े इन्वेस्मेंट के डिस्टिनेशन के रुप में उत्तरप्रदेश आज देश के अंदर उभरता है और उत्तरप्रदेश के बारे में लोगों की धाना बदल चुकी है अब लोगे मानते हैं कि उत्तरप्रदेश देश के अंदर सबसे अच्छी प्रकतिवादी करने वाले बढ़नी राज्यों में अफ्तर हदेश की गिंपी हो रही है